Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी friend Varsha. Friend
Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 20 डे सीरीज़ के रिवीजन की। फ्रेंड्स, 20 डे सीरीज़ आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो हमने सोचा कि एक बार इसका हम रिवीजन भी ज़रूर करेंगे, जिससे कि आपने अब तक जितनी भी चीज़ें पढ़ी हैं वो सारी आपको रिवाइज हो जाएँ। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो प्लीज़ ज़रूर बताएगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
बारे में बात करेंगे जो कि हमारा रिवॉल्ट ऑफ 1857। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड हमारे एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए आज हम इसको डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि इसमें से इस बार भी 2 से 3 क्वेश्चन पूछे जाएं, क्योंकि हर बार इसमें से 2 से 3 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, रिवोल्ट ऑफ 1857 यानी कि 1857 की क्रांति आज़ादी की पहली लड़ाई कही जाती है, तो आप इसे नोट कर सकते हैं। आज़ादी की पहली लड़ाई किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है 1857 की क्रांति को। ठीक है, 1857 की क्रांति से आज़ादी की जो जंग थी वो छिड़ गई थी। और फ्रेंड्स, इस यहाँ पे एक फेमस क्वेश्चन भी आता है, यहाँ पर आप नोट कर लीजिए, चर्बी कांड। तो ये पूछा जाता है जो चर्बी कांड है वो किस में शुरू हुआ था, तो वो 1857 से ही अठारह जो चर्बी कांड है वो शुरू हुआ था। फ्रेंड्स, इसके पीछे एक स्टोरी है। यहाँ पर पता है क्या था कि जो अंग्रेज लोग थे, ये लोग जिस बंदूक का यूज करते थे वो बहुत महंगी होती थी। तो ये लोग पता है क्या करते थे, ये एनफील्ड राइफल नामक इन्होंने एक बंदूक बनाई। उसमें पता है क्या था कि उसको ना दांत से काटना पड़ता था, और उसको दांत से काटने में उसमें बंदूक में पता है क्या था, चर्बी लगी होती थी। ठीक है, जानवरों की चर्बी से वो बनी थी और उसको दांत से काट कर तब उसको चलाना होता था। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारे भारतीय धर्म में या फिर जो हमारी भारतीय संस्कृति है उसके उसमें ये बहुत ही मतलब हमारे लिए ये बहुत ही गलत है कि हम उस चर्बी को अपने मुंह में लेके फिर उसको काटेंगे, तो ये हिंदू लोगों के लिए या फिर हम ये कह सकते हैं जो भारतीय लोग थे उनके लिए ये अनएक्सेप्टेबल था। सिर्फ यही कारण था जिसकी वजह से 1857 की क्रांति स्टार्ट हुई। ठीक है, तो ये था एक छोटा सा ओवरव्यू। आई होप आपको यहाँ पे सारी चीजें क्लियर हुई होंगी। यहाँ से हमारे 1857 की क्रांति जो थी वो यहाँ से शुरू हुई थी। ठीक है, अब हम जल्दी जल्दी से देख लेते हैं इसमें क्या क्या क्वेश्चन जो बहुत पूछे जाते हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हर बार आपसे पूछा जाएगा, वो है डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। ठीक है, ये पूछा जाता है डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स कब शुरू हुई या फिर डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स किसने शुरू की। तो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो है वो 1884 में शुरू हुई थी। किसके द्वारा? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। किसके द्वारा? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स किसने स्टार्ट की थी, तो ये लॉर्ड डलहौजी ने की थी 1884 में। ठीक है, उसके बाद अब इसमें ये भी पूछा जा सकता है कि इसके 1857 की क्रांति के क्या-क्या कारण थे, ठीक है। तो एक तो कारण यही हो गया डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स इसमें उन्होंने स्टार्ट की। सेकंड क्या था यहाँ पे कि हैवी टैक्सेशन था, टैक्स बहुत लोग, बहुत हैवी चार्ज करते थे ये लोग। थर्ड क्या था कि कोई भी जॉब प्रमोशन नहीं था, यानी कि नो प्रमोशन, यानी कि जो भारतीय लोग थे वो कैपेबल और एक्सपर्ट भी हो जाते थे किसी भी चीज़ में, फिर भी उनको, उनकी जॉब में प्रमोशन नहीं दिया जाता था। उन्हें हमेशा जो लो ग्रेड का जो काम होता था वो उन्हें पकड़ाया जाता था। वो कैपेबल होने के बावजूद भी उनको उनके हिसाब से पोस्ट नहीं दी जाती, यानी कि किसी भी तरह का प्रमोशन नहीं होता था उनकी जॉब में। फोर क्या था, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन था उनके साथ, ठीक है, भेदभाव बहुत करते थे रंग को लेकर। फिफ्थ था सोशल रिफॉर्म्स नहीं थी उनके लिए, या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि सोशल प्रॉब्लम्स उनके खिलाफ बहुत थी। तो ये पांच कारण थे 1857 के शुरू होने के, जो क्रांति शुरू हुई पांच थे। फर्स्ट था हमारा डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, सेकंड था हैवी टैक्सेशन चार्ज किया जाता था, थर्ड था कि कोई भी प्रमोशन नहीं मिलता था जॉब में, फोर्थ था कि रेशियल डिस्क्रिमिनेशन होता था उनके साथ, और फिफ्थ जो था वो सोशल प्रॉब्लम्स उनके लिए बहुत ज़्यादा खड़ी कर दी जाती थी, ठीक है। तो ये थे कारण। अब यहाँ पर हम एक और बात बताते हैं कि जो हमारी अट्ठा 1857 की जो क्रांति थी, ये इसकी शुरुआत हुई थी सबसे पहले जो गोली चलाई गई थी, ठीक है, यानी कि जिसने सबसे पहले जंग छेड़ी वो थे हमारे मंगल पांडे, ठीक है, मंगल पांडे, इन्होंने सबसे पहली गोली चलाई थी। आप डेट नोट कर सकते हैं, 29 मार्च 1857 को। इन्होंने 29 मार्च 1857 को पहली गोली चलाई थी अपने सीनियर के ऊपर, ठीक है, अपने सीनियर के ऊपर चलाई थी। मंगल पांडे थर्टी फोर्थ रेजिमेंट के सिपाही थे। नोट कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछा जाता है कि वो किस रेजिमेंट के सिपाही थे, तो वो थर्टी फोर रेजिमेंट के सिपाही थे मंगल पांडे, और इन्होंने अपने सीनियर पर गोली चलाई थी, जिसके बाद 1857 की जो पूरी क्रांति थी वो शुरू हो गई, क्योंकि फर्स्ट इन्होंने गोली चलाई थी। वो कहाँ चलाई थी ये भी आप नोट कर लीजिए, इन्होंने चलाई थी सॉरी बैरकपुर में, ठीक है, इन्होंने बैरकपुर में चलाई थी गोली फर्स्ट अपने सीनियर पर, और ये थर्टी फोर्थ रेजिमेंट के सिपाही थे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे 2 से 3 क्वेश्चंस बनते हैं। फर्स्ट, कब गोली चलाई थी, तो वहां पे आपसे क्या पूछ सकते हैं, डेट पूछ सकते हैं। सेकंड, कहाँ चलाई थी, तो वो चलाई थी इन्होंने बैरकपुर में, ठीक है। फिर ये पूछ सकते हैं किस रेजिमेंट के सिपाही थे, तो वो थे थर्टी फोर्थ रेजिमेंट के, और किस पे चलाई थी, वो चलाई थी इन्होंने अपने सीनियर पर। तो यहाँ से क्या हो गया, 4 क्वेश्चन आपके बन गए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको कभी मत भूलना फ्रेंड्स, आप इसको आप रट लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट, अब इससे रिलेटेड जो आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो ये है कि Uttar Pradesh के मेरठ से इन्होंने दूसरी क्रांति शुरू की, यानी कि कहाँ से इन्हों-, इन्होंने दूसरी क्रांति शुरू की, Uttar Pradesh के मेरठ से, ठीक है। इन्होंने दूसरी क्रांति शुरू की और इसके बाद से फिर क्या हुआ, पूरे उत्तर प्रदेश में, पूरे उत्तर भारत में ये क्या हो गया, ये क्रांति फैल गई। पूरे उत्तर भारत में ये पूरी क्रांति फैल गई। उसके बाद जो मुगल थे उन्होंने लास्ट एम्परर नियुक्त किया और उन्होंने लास्ट एम्परर कौन नियुक्त किया, तो आप ये नोट कर लीजिए, पूछा जाता है लास्ट एम्परर भारत क्रांति से पहले कौन था, तो वो थे हमारे बहादुर शाह जफर। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि लास्ट एम्परर या लीडर किसको बनाया गया था, तो ये बनाया गया था बहादुर शाह जफर को। और इन्होंने नारा दिया था, वो दिया था मार्च टू दिल्ली, यानी कि दिल्ली चलो। इन्होंने बहादुर शाह जफर ने नारा दिया था मार्च टू दिल्ली, ठीक है। इनको बनाया गया था लीडर इस क्रांति का। दूसरा, लेकिन पता है क्या हुआ, इस क्रांति, ये जो क्रांति बनी ये सक्सेस नहीं हो पाई, क्योंकि बहादुर शाह जफर जो थे वो बहुत ही ओल्ड थे, ठीक है, तो ये नहीं हो पाई। ऊपर से यहाँ पर ना कोऑर्डिनेशन बहुत कमी थी, तो आप ये भी लिख सकते हैं फेलर होने के क्या क्या कारण थे इस क्रांति के। फर्स्ट क्या था, पुअर कोऑर्डिनेशन था, ठीक है, इन लोगों में किसी भी तरह का कोई भी कोऑर्डिनेशन नहीं था। सेकंड क्या था, लैक ऑफ इफेक्टिव लीडरशिप, मतलब किसी भी तरह की लीडरशिप जो बहादुर शाह जफर के अंदर होनी चाहिए वो इनके अंदर नहीं थी, ये ठीक से लीड नहीं कर पा रहे थे सभी लोगों को। थर्ड क्या था कि इनके पास जो वेपन्स होते हैं इसकी कमी थी, ठीक है, इनके पास अच्छी क्वालिटी के वेपन नहीं थे, जबकि अंग्रेजों के पास बहुत अच्छी क्वालिटी के वेपन थे। तो ये तीन बहुत बड़े कारण थे जिसके कारण ये 1857 की क्रांति क्या हो गई, फ्लॉप हो गई, या फिर हम बोल सकते हैं फेल हो गई। लेकिन फिर भी लोगों के अंदर ये एक तरह से भावनाएं जागृत हो चुकी थी कि हमें अपने देश को आजाद कराना है और हमें इन अंग्रेजों को यहाँ से भगाना है, ठीक है। अब आपके एग्जाम में जो इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो है लीडर, यानी कि इस क्रांति में किसने कहाँ-कहाँ से बागडोर संभाली, बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप नोट कर सकते हैं। फर्स्ट है दिल्ली, दिल्ली से किन किन ने बागडोर संभाली इस क्रांति को आगे बढ़ाने की, ठीक है। फेल होने से पहले जो लीडर थे मैं उसकी बता रही हूँ आपको, ठीक है। एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं कि दिल्ली से 1857 की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था, इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। और जो मैंने अपना प्रैक्टिस सेट करवाया है प्रीवियस ईयर का, उस प्रीवियस ईयर में भी तीन क्वेश्चंस पूछे गए हैं। एक दिल्ली का पूछा गया है, एक पूछा गया है आपका बिहार का, और दूसरा पूछा गया है, if I am not sure, वो है हमारा कानपुर का, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं। दिल्ली में आता है फ्रेंड्स, जिन्होंने बागडोर संभाली थी वो थे मुगल शाह बहादुर शाह जफर, ठीक है। फर्स्ट ये थे, इन्हीं के साथ इनकी मदद के लिए आए थे वहां पर बख्त खान, ठीक है, इनका नाम था बख्त खान। तीसरी थी इनके साथ एहसानुल्लाह, ठीक है। दिल्ली से इन तीन लोगों ने बागडोर संभाली, मुगल शाह बहादुर शाह जफर, दूसरा बख्त खान, तीसरा एहसानुल्लाह, ठीक। तो आप इन्हें नोट कर लीजिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं बैरकपुर से, ठीक है। बैरकपुर से कौन था, तो अभी मैंने आपको बताया था बैरकपुर से थे हमारे मंगल पांडे, ठीक है। अब आती है लखनऊ की, कि लखनऊ से किसने इसका नेतृत्व किया। तो फ्रेंड्स लखनऊ से आती है बेगम हजरत महल, ठीक है, बेगम हजरत महल, क्योंकि वहां पर जो, जो पुरुष थे लखनऊ में वो लोग क्या थे, वो अंग्रेजों का साथ देते थे। तो वहां पर जो उनकी रानियां थीं, जो महाराज थे, राजा थे लखनऊ के, वो अंग्रेजों का साथ देते थे। तो वहां पे उनकी रानियों ने, ठीक है, बागडोर संभाली, इसलिए वहां पर बेगम हजरत महल आई और साथ में आए इनके साथ जो इनके सेवक थे बिरजिस कादिर, बिरजिस कादिर, ठीक है। और तीसरा था इनके साथ मौलवी अहमदुल्ला, मौलवी अहमद उल्ला, ठीक है, ये इनके साथ थे। तीन लोग थे लखनऊ में, बेगम हजरत महल, इनका साथ दिया था बिरजिस कादिर और मौलवी अहमदुल्ला ने, ठीक है। तो ये हो गए हमारे बैरकपुर, लखनऊ और दिल्ली के। अब आया हमारे पास झांसी, ठीक है। झांसी से कौन-कौन थे, तो फ्रेंड झांसी से आई थी, जैसा कि हम सब जानते हैं, हमारी महारानी लक्ष्मीबाई, ठीक है, हमारी महारानी लक्ष्मीबाई आई थी झांसी से। कानपुर से आए थे जिन्होंने नेतृत्व किया इस लड़ाई का, वो थे नाना साहब। कौन थे? नाना साहब। और फ्रेंड्स नाना साहब को डोंडू पंत भी बोला जाता है। क्या? डोंडू पंत। ये पूछा जा सकता है डोंडू पंत किसको बोला जाता है, तो ये बोला जाता है नाना साहब को। तो कानपुर से इन्होंने नेतृत्व किया था और इसको कानपुर को रिवोल्यूशनरी कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, यानी कि ये जो सबसे ज्यादा अहम रोल प्ले किया था वो इन्होंने किया था कानपुर में। तो इसको बोला जाता है, आप नोट कर लीजिए, रिवोल्यूशनरी कैपिटल ऑफ इंडिया बोला जाता है कानपुर को, ठीक है।
और इसके साथ साथ इनका साथ दिया था टाट्या टोपे ने, ठीक है, टाट्या टोपे भी इनके साथ थे। अब हो गया हमारा दिल्ली, बैरकपुर, लखनऊ, कानपुर एंड झांसी। नेक्स्ट आता है हमारा बिहार। बिहार से किस किस ने नेतृत्व किया था? तो फ्रेंड्स बिहार से किया था कुंवर सिंह और अमर सिंह ने, तो नोट कर लीजिए, कुंवर सिंह और अमर सिंह ने किया था बिहार से नेतृत्व। नेक्स्ट आता है हमारा इलाहाबाद। इलाहाबाद यहाँ से नेतृत्व किया था मौलवी लियाकत अली ने। किसने? मौलवी लियाकत अली ने, ठीक है। नेक्स्ट आता है फैजाबाद। फैजाबाद, अब आप सोच रहे होंगे ये क्या है, तो फ्रेंड्स फैजाबाद उत्तर प्र-, Uttar Pradesh को ही बोला जाता था उस टाइम, तो आप लिख लीजिए फैजाबाद, यहाँ से किया था मौलवी अहमद उल्ला ने। फ्रेंड्स आप कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि एक पर्सन ने दो दो जगह से भी नेतृत्व किया था, ठीक है। रिपीट कीजिए अगर आप कर सकते हैं तो रिकॉल कीजिए मौलवी अहमदुल्ला कहाँ थे। तो फ्रेंड्स मौलवी अहमदुल्ला लखनऊ में भी कर रहे थे उस टाइम, ठीक है। तो ये दो जगह की बागडोर संभाले हुए थे, एक थे लखनऊ में। लखनऊ में क्या था कि इनके साथ दो और लोग थे, बेगम हजरत महल और बिरजिस कादिर, लेकिन यहाँ पर ये अकेले थे। तो ये कौन था? मौलवी अहमद उल्ला, ठीक है। आप इन्हें याद कर लीजिएगा। अभी आपके पास बहुत टाइम है फ्रेंड्स, और मैं कोशिश करूंगी कि अभी ही सारी चीज़ करा दूं, क्योंकि मैं उस चीज़ में ट्रस्ट नहीं करती कि हाँ एग्जाम आने वाले हैं तो 20 दिन पहले आपको सब कुछ बता दिया जाए। तो क्योंकि फ्रेंड्स आपका खुद का प्रेशर बहुत होता है, आपको खुद का रिवीजन करना होता है जो आपने अपने नोट्स प्रिपेयर किए हैं। तो मैं कोशिश करूंगी अभी 20 डेज़ की आपको एक क्लास प्रोवाइड करा दूँ, जस्ट लाइक रिवीजन क्लास। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, उसके अंदर मैं कुछ ईजी क्वेश्चंस इंक्लूड करूंगी। ईजी इस वे में नहीं कहूँगी मैं, क्योंकि फ्रेंड्स ईजी ना कहते हुए हम उसको इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बोल सकते हैं, क्योंकि किसी के लिए वो ईजी होते हैं, किसी के लिए टफ होते हैं। ईजी हम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि हमने ऑलरेडी पढ़ लिए हैं। तो मैं बस आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करूंगी। टॉपिक भी हो सकते हैं वो 20 डेज की क्लास में, क्योंकि इसमें क्या होगा कि आप अब अभी से रिवीजन करेंगे, अभी से उनके नोट्स प्रिपेयर करेंगे, तो आपको फैब तक फिर पूरा आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद आप जब उसका नोटिफिकेशन आएगा, क्योंकि फैब से पहले तो नोटिफिकेशन नहीं आने वाला, तो नोटिफिकेशन आएगा तो उसके बाद आप प्रॉपर रिवीजन कर सकते हैं, Practice Set लगा सकते हैं, ठीक है। तो मैं अभी आपको ये चीज़ सारी करवा दूंगी, और फिर भी अगर आपको कोई और सजेशन देना चाहते हैं या फिर आप कुछ और चाहते हैं कि उस तरह का वीडियो बने, तो प्लीज़ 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 नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फर्रुखाबाद की, ठीक है। फर्रुखाबाद की बात करें तो फ्रेंड्स फर्रुखाबाद में जिसने नेतृत्व किया था वो थे तुफजल, तुफजल हसन खान, ठीक है, तुफजल हसन खान ने नेतृत्व किया था। नेक्स्ट है बिजनौर। बिजनौर में किसने किया था? तो फ्रेंड्स बिजनौर में किया था मोहम्मद खान ने नेतृत्व। नेक्स्ट है मुरादाबाद। मुरादा फ्रेंड्स वैसे तो बहुत सारे हैं ये, लेकिन मैं आपको सिर्फ इम्पोर्टेंट बता रही हूँ, ठीक है। मुरादाबाद में किया था अब्दुल अली खान ने, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो मैं सिर्फ उन्हीं को बता रही हूँ और अभी आपके पास इनफ टाइम है इनको याद करने का। तो मुरादाबाद से किसने किया था? मुरादाबाद से किसने किया था? अब्दुल अली खान ने, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बरेली की। तो फ्रेंड्स बरेली से किया था खान बहादुर खान ने, खान बहादुर खान ने नेतृत्व किया था क्रांति का। ग्वालियर, ग्वालियर से फ्रेंड्स किया था तात्या टोपे ने। नेक्स्ट है मेरठ। फ्रेंड्स मेरठ का क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, यानी कि प्रीवियस जो एग्जाम हुआ था उसमें मेरठ का पूछा गया था, तो मेरठ में किया था नेतृत्व कदम सिंह ने, ठीक है। नेक्स्ट आता है मथुरा। तो फ्रेंड्स मथुरा में किया था देवी सिंह ने। नेक्स्ट है उड़ीसा। उड़ीसा में दो लोगों ने किया था फ्रेंड्स, आ, ये इजी रहेगा याद करना, सुरेंद्र शाही और उज्जवल शाही। सुरेंद्र शाही और उज्जवल, उज्जवल शाही, ठीक है। ये हो सकता है शायद ये दो भाई हों, मैं इसके लिए क्लियर नहीं हूँ, लेकिन ये दो लोग थे, सुरेंद्र शाही और उज्जवल शाही। नेक्स्ट आता है राजस्थान। राजस्थान में नेतृत्व किया था हमारा जयदयाल सिंह और हरदयाल सिंह ने, जयदयाल सिंह एंड हरदयाल सिंह, इन दोनों लोगों ने राजस्थान से नेतृत्व किया था। नेक्स्ट है गोरखपुर। गोरखपुर से किया था गजाधर सिंह ने, ठीक है। तो फ्रेंड्स इतना ही काफ़ी है आपके एग्जाम के लिए। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। फिर भी आपको किसी भी तरह का डाउट लगता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं फ्रेंड्स। और प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और कोई भी सजेशन देना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं और विच वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।